हेलो फ्रेंड्स मैं इसमर्थी आज मैं आप सबको चौको लावा केक बनाना बताऊंगी वो भी बिना अवन अंडे और बेकिंग पॉडर या सोडा के पर बनाती हो बेकरी ओंअ मार्केट भरक बना हुआ बल예요 जबताऊं आप नहीं कभी होता है, आप कभी भी इसे बनाके सक्ते हैं। बस टीन फ्रेश चौको लावा की जुरत होता है जो को करनाना अशना होता है। अरुडर नहयंक्ते हो सबक्रेस घर機 के पर के हमें मूँ सपन तो आईए देखते हैं काप मी चौको लावा केक कैसे बनाया जाता है चौको लावा केक बनानी के लिए देखिए मैंने आप एक पतीले में थोड़ा पानी रखा है और इसके उपर मैं एक बाउल डाल दोंगी और यहां पर मैंने डेरी मिल्क चौकरिट लिया है इसे हमें मेल्ट हो जाती है तो देखिए जो चौकलेट है वह मेल्ट हो चुकी अच्छे से इसके अंदर हम करीब वन टीस्पून डूट डाल देंगे और गैस की फ्लेम को आफ कर देंगे इसे बस हमें मिक्स करके एक तरफ अलग रख लेना है मैंने चुए हैं आप पे बिस्किट ल की मैं रख लेंगे और इसे क्राइंड कर लेंगे हैं यह म構ने करीब दस से पंदर हम और यह मह collabor चॉकलिट लेवा यह अनव होता है दो कप के लिए अब इसको ग्राइंड कर लेंगे तो यहां मेंने मैंने बिस्किट्स को पौडर-फॉर्म में रेड़ी कर लिया है है अब ह चौकोलावा की एक बनाने के लिए है इसमें आज कप में ही इसमें बेक करेंगे यह जो मैंने बिस्कितो और दूद का बैटर बनाया है इसको हम कप के अंडर डाल लेते हैं तो कप को मैंने थोड़ा सा ओइल से ग्रीस कर लिया था और इसको बिल्कुल ऊपर तप नाफील करे तो ये मैंने दोनों कपस में डाल दिया है बैटर, इसको थोरा सा टैप कर दें और ये जो हमने जेरे मिल्ट को मेल्ट किया था दूड डाल के थोरा, इसको हम इसके बीच में डाल देंगे, ऐसे बस एक गोला बना के आपको इसके सेंटर में से डाल लेना है तो देखिए ये अब हमारे रेडी है बेख होने के लिए तो बेख के लिए मैंने आप एक कूकर को गरम करके रखा हूँ इसके उपर मैंने एक स्टेंड लिया है और इसके अंदर हम दोनों कॉप्स को प्लेस कर देंगे तो आप भी कोई स्टैंड ले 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 जो भी आपके पास हैवी लेवल हो और इसे क्लोज कर देंगे देखिए मैंने कूकर का धबकन लगा दिया है और मैंने इसको लो फ्लेम पे रखा है लो फ्लेम पे आपको इसे 15-20 मिर्ट के लिए बेक करना है तो देखिए 15 मि तो देखिए 15 मिर्ट के लिए फिर आप इसे सर्फ करें तो देखिए फ्रेंस हमारा सूपर अमेजिंग चौकुलावा केक वन के रेडी है बहुत ही बनिया टेक्शर है मैंने इसे कूकर में बेक किया जिसमें 15 मिर्ट का टाइम लगा अप चाहे तो इसे माइक्रोवेब में बेक कर सकते हैं तो आप भी इस रेस्पी को जरूर ट्राइ करें चौकुलावा केक की रेस्पी कैसी लगी हमें कमें जरूर बताएं लाइक शेयर करना ना भूले हमारे पेज इंडिया कर नहीं है तो पेज को फॉलो कर ले फिर मिलते हैं नहीं वीडियो में तब तक के झाल कना भी जरूर भी जरूर लास्टारा में मुड़ियो में तब तक कर लिए बाताऊ हैं तक को जरूर ol जे ले इंडियो में में उल बताएं कर ले क蒂म Θू है अवीं हो कि खया हैं खया हैं तक कि diversion Shaka am की बचलाई नहीं है। झाल झाल